गर्मियों में कब्स से छुटकारा पाने का अच्यूप नुस्खा दही का इस्तिमाल गर्मियों में मठ्था, छाच और कई तरह से किया जाता है दही में कई प्रकार के पॉष्टिक तत्व मौजूद होते हैं जिनको खाने से शरीर को फाइदा होता है दही में केल्शियम, प्रोटीन, विटामिन पाया जाता है दही में दूद की तुलना ज्यादा मात्रा में केल्शियम होता है इसके अलावा दही में प्रोटीन, लेक्टोज, आयरन, फॉसफोरस पाया जाता है लेकिन क्या आपको पता हैं दही के साथ भुना हुआ जीरा मिलाने से इसका स्वाद तो बढ़ी जाता है साथ ही यह आपकी सेहत के लिए भी काफी फाइदे मन्साबित हो सकता है आएए जानते हैं दही में भुना हुआ जीरा मिलाकर खाने से क्या फाइदा होता है भूख लगती है, जिन लोगों को भूख नहीं लगती है उन्हें तो दही में भूना हुआ जीरा डाल कर उसका सेवन करना चाहिए दही में भूना हुआ जीरा डाल कर खाने से भूख खुलती है दही में भूना हुआ जीरा मिला कर खाने के कई फायदे होते है जो लोग वजन बढ़ाना चाहते हैं और मिस्किला बोडी चाहते हैं उनके लिए यह काफी फायदे मंद होता है कब्स से छुटकारा कब्स की परेशानी बहुत से लोगों को होती है और धीरे धीरे यह परेशाना काफी बढ़ने लगी है ऐसे में भुना हुआ जीरा और धी खाना फायदे मंद हो सकता है धी और जीरे में फाइबर की परियाप्त मात्रा पाई जाती है जो पाचन प्रिया को दुरुस्त रखने के लिए प्रभावी रूप से कार्य करता है पेट को रखते हैं स्वस्थ दही में अच्छे बैक्टिरिया पाई जाते हैं जो हमारे पेट को स्वस्थ रखने में काफी मदद करते हैं ऐसे में खाली दही खाने से भी आपको इसका फायदा मिल सकता है दिल के लिए अच्छा दही के सेवन से होट में होने वाले कोरोनरी आर्टरी रोग से बचाव किया जा सकता है दही के नियमित सेवन से शरीर में कॉलेस्ट्रॉल को कम किया जा सकता है ब्लाड प्रेशर के लिए अच्छा इस बिजी लाइफ स्टाइल में high blood pressure की समस्या बहुत ही सामान्य हैं. high blood pressure की समस्या में दही और भूने हुए जीरे का सेवन किसी दवा से कम नहीं हैं. दही और जीरे में magnesium की मात्रा पाई जाती है. यह blood pressure को संतुलित बनाए रखने के लिए एक जरूरी पोशक तत्व होता है। इस कारण यदि आप इन दोनों का सेवन एक साथ करते हैं तो आपके blood pressure को संतुलित बनाए रखने में काफी मदद मिल सकती है। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करे शेयर करे और हमारा hashmi.com चैनल सब्सक्राइब करें। हन्यवाद